नमस्कार आप सभी दर्सकों को हमारी तरफ से गनेश उत्सव की ठेर सारी शुब कामना है। पुरे देश में जोरो सोरो से हो रही गनेश उत्सव की तैयारिया। उसी उपलक्ष पर आईए जानते हैं कुछ खास बाते। गनों के अधिपती श्री गनेश प्रथम पूजे हैं। सर्व प्रथम उन्ही की पूजा की जाती है। उनके बाद अन्य देवताओं की पूजा की जाती है। किसे भी कर्म कांड में श्री गनेश की पूजा आराधना सबसे पहले की जाती है। क्योंकि गनेश जी विग्न हरता है और आने वाले सभी विग्नों को तूर कर देते हैं श्री गनेश जी लोकमंगल के देवता है लोकमंगल उनका उद्देश है परन्तु जहां भी अमंगल होता है उसे दूर करने के लिए श्री गनेश अग्रणी रहते हैं गनेश जी रिद्धी सिद्धी के स्वामी है इसलिए उनकी कृपा से सम्पता और सम्रिद्धी का कभी भी अभाव नहीं रहता। श्री गनेश जी को दुर्वा और मोदक अत्यंत प्रिय है। उद्या तिथी के अनुसार 19 सितंबर को गनेश चतुर्थी का पर्व मनायत जा रहा है। आईए जानते हैं क्या है गनेश चतुर्थी का सुब मुहुरत। हिंदू पंचांग के अनुसार स्री गनेश जी की प्रतिमा को स्थापित करने का सुब समय 19 सितंबर को सुबर 10 बच कर 59 मिनट से देकर तो पहर के 1 बच कर 16 मिनट तक रहेगा पूरे भारत के लोग गनेश चतुर्थी को बहुत धूम धाम से मनाते हैं और भव्य पूजा पंडाल भी तैयार करते हैं महरास्ट्र के मुंबई में गनेश चत्सव की भव्यता देखने योग्य होती है देश में होने के साथ साथ यत्योहार विदेशों में रहने वाले भारतिय और अन्यमूल के लोग भी एक साथ मिलकर मनाते हैं दन्यवाद और ऐसी ही खबरों के साथ जुड़े रहने के लिए बने रहे हमारे चैनल सफर सच के साथ